Very good evening students. Class 12th, chapter 6, continuity and differentiability. Exercise चल रही थी अपनी 6.1 and 14 questions we are already discussed. Now we start question number 15. देखिए जो क्वेश्चन नंबर 15 है बच्चे, क्या कहता है? कहता है for what value of k, k की कौन सी वैल्यू के लिए is the following function is continuous. कि ये फंक्शन कैसा है अपना, कंटिन्यूस रहेगा, कहाँ पे, at x equals to two पे। ठीक है, कहता है मुझे के की कौन सी वैल्यू रखूँ मैं यहाँ पे कि ये फंक्शन अपना क्या रहे, कंटिन्यूस, कहाँ पे, at x equals to two पे। तो अगर फंक्शन कंटिन्यूस है डेट मीन्स इसकी लेफ्ट हैंड जो लिमिट है वो किसके इक्वल है ऑलरेडी, राइट हैंड लिमिट के। ये वाली चीज़ अपने पास क्या है, गिवन है। हमें फाइंड आउट क्या करना है, के की वैल्यू ही तो फाइंड आउट करनी है। कब करनी है बच्चे, जब ये फंक्शन कैसा है, कंटिन्यूस है at x equals to two पे। देखो जो फंक्शन है अपने पास f x equals to five x plus two minus four x plus four, ये रूट में है और अपॉन में कौन है, x minus two, x not equals to two. अगर एक्स इक्वल्स टू टू है तो वैल्यू कितनी है, के है। डेट मीन्स क्या हो गया, अगर अपने पास एफ ऑफ टू है तो ये वैल्यू किसके इक्वल है अपनी, के के इक्वल है। ठीक है, अभी देखो अगर राइट एंड लेफ्ट अपने पास ऑलरेडी इक्वल गिवन है तो हम कैसे लिखेंगे इसको, limit x tends to two f x. ठीक है बच्चे, limit x tends to two, function देखो अपना कौन सा है, फंक्शन कौन है यहाँ से, under root five x plus two minus under root four x plus four upon में कौन है बच्चे, एक्स माइनस टू। अब जब रूट में टर्म्स आ जाती थी तो हम लोग इसका रूट हटाने के लिए क्या करते थे, रेशनलाइज करते थे इस टाइप के क्वेश्चंस को। तो देखिए इधर five x plus two four x plus four upon में कौन चला हुआ है यहाँ से, एक्स माइनस टू। जैसे ही हमने इसको रेशनलाइज किया तो रेशनलाइज के लिए सिर्फ और सिर्फ क्या होता था बच्चे, सिंबल जो है वो चेंज हो जाना है, जो माइनस है वो किस में कन्वर्ट कर देंगे हम लोग, प्लस में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, किस में कन्वर्ट कर देंगे हम लोग इसको, प्लस में कन्वर्ट कर देंगे और अपने पास कुछ इस तरीके का बनेगा ये। अब इधर देखो ध्यान से, ये वाली चीज़ कौन है अपने पास, ए माइनस बी, और ये वाली चीज़ कौन है बच्चे, ए प्लस बी। खुलेगा कैसे, ए स्क्वायर यानी फाइव एक्स प्लस टू का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी फोर एक्स प्लस फोर का स्क्वायर अपॉन कौन है बच्चे यहाँ से? एक्स माइनस टू और ये वाली चीज़ कौन है यहाँ से? फाइव एक्स प्लस टू और दूसरी कौन चल रही है? फोर एक्स प्लस फोर ठीक है? इस स्क्वायर से ये वाला रूट कैंसिल, इससे ये वाली चीज़ कैंसिल। इसको जैसे ही मैंने खोला तो ये क्या बना मेरे पास? Five x plus two minus four x minus four. That means यहाँ से क्या आ गया बच्चे? एक्स माइनस टू। ऊपर का जो सोल्यूशन है, देखो five x positive, four x negative तो एक्स बचा, माइनस टू है, प्लस टू है तो कितने बचे? Minus two. अपॉन में क्या चली हुई है चीज़? एक्स माइनस टू और फाइव एक्स प्लस टू और इंटू में कौन है अपना? Four x plus four. X minus two से एक्स माइनस टू भी क्या हो चुका है बच्चे? कैंसिल हो चुका। लिमिट क्या चली हुई है अपनी? एक्स टेंड्स टू टू। यहाँ पे भी लिमिट क्या चली हुई थी? लिमिट को साथ रखना भूल मत जाना बच्चे। लिमिट क्या चली हुई है? एक्स टेंड्स टू टू। अभी हमें करना क्या है? देखो क्या बना यहाँ से? Limit x tends to two. देखो कंटिन्यूस गिवन है बच्चे, कंटिन्यूस गिवन है यानी लेफ्ट राइट ऑलरेडी इक्वल है। यहाँ से अपने पास आ चुका फाइव एक्स प्लस टू और ये क्या आ चुका? फोर एक्स प्लस फोर। यानी अगर लेफ्ट और राइट दोनों ही इक्वल है तो हम यहाँ से उठा के सीधा रखेंगे और क्या बनेगा अपने पास यहाँ से देखो फाइव टू या टेन, टेन प्लस टू कितने हो गए बच्चे? ट्वेल्व। सेम here, अगर यहाँ की मैं बात करूँ तो फिर कितना हो जाना है यहाँ से? सॉरी फोर डेट, क्योंकि ये क्या चला हुआ है बच्चे यहाँ पे प्लस चला हुआ है, गलती से लग गया डॉट। ट्वेल्व अगर मैं यहाँ पे रखूँ तो कितना आएगा बच्चे यहाँ से? रूट फोर टू जा एट, एट प्लस फोर कितने आ गए फिर से ट्वेल्व, यानी टू रूट ट्वेल्व हो गया, क्योंकि वन ये है वन ये है, कितने हो गए टू रूट ट्वेल्व। अगर मैं इसके फैक्टर करूँ तो यहाँ से क्या लिखा है टू टू थ्री, यही पेयर बनेंगे ना इसके, एक पेयर फिर से बाहर, तो यानी क्या आ गया यहाँ से one by four root three. के जो है अपना लेफ्ट हैंड जो लिमिट है वो किसके इक्वल है? राइट हैंड लिमिट के, यही बनेगा बच्चे। और ये किसके इक्वल रहेगी फिर? फंक्शन के। फंक्शन की वैल्यू कितनी गिवन थी मुझे यहाँ से देखो, अगर x इक्वल्स टू टू है तो जो फंक्शन है अपना ये क्या है अपना के, के किसकी, के की जो वैल्यू पॉसिबल रहेगी वो कितनी रहेगी? One upon four root three. ठीक है, कितनी रहेगी बच्चे? One upon four root three, क्योंकि left hand limit, right hand limit और फंक्शन तीनों कैसे मिलेंगे यहाँ से? इक्वल मिलेंगे। फंक्शन कौन था अपना? के था। लेफ्ट राइट दोनों को मैंने अगर सोल्व किया तो कितनी आ चुकी है? One upon four root three. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है।
कहते हैं f x for what value of k the following function are continuous at x x equals to zero. कह रहे हैं कॉन्टीन्यूस रहेगा कहाँ पे, एक्स इक्वल्स टू जीरो पे, तो हमें किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, के की। ये आ, हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है के की। यहाँ से देखो, इधर देखो ध्यान से, एफ एक्स अगर अपना एफ जीरो है तो कौन है यहाँ से इसका सोल्यूशन, के है। कौन है बच्चे, के है। लिमिट कितनी है यहाँ से, x tends to zero f x. F x कितना है बच्चे यहाँ से, एक्स टेंड्स टू जीरो है, एफ एक्स है अपना sine x x cos x. मैंने इसको इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करके लिखा, लिमिट दोनों पे अलग अलग अप्लाई कर दी, sine x upon x plus limit x tends to zero x cos x upon x, इस तरीके से, ठीक है। इस वाले एक्स से ये वाली एक्स क्या हो चुकी है, कैंसिल। बच्चे ये क्या बनेगा, वन बनेगा। और कोस जीरो क्या होता है, जैसे आपने यहाँ पे जीरो रखा, कोस जीरो भी क्या होता है, वन, तो यानी क्या हो चुका है, टू। के की वैल्यू जो है ये जो इम्प्लाइज करेगी left hand limit equal right hand limit equal किसके होती थी अपने फंक्शन के, तो राइट और लेफ्ट की जो वैल्यू है वो कितनी आ चुकी है, टू, और फंक्शन की वैल्यू कितनी थी, के, यानी के की जो वैल्यू है वो कितनी आ चुकी है यहाँ से, टू, ठीक है। This one is most important question. Part number जो सेकंड है इसका क्या कहता है कि के की वैल्यू ही फाइंड आउट करनी है हमें। जो फंक्शन है अपना, अगर अपना एफ ऑफ जीरो है तो क्या है यहाँ से, के है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम लोग, limit x tends to zero f x, limit x tends to zero f x की वैल्यू कौन है यहाँ से, साइन फाइव एक्स अपॉन कौन है बच्चे, थ्री एक्स। बहुत ध्यान से देखो, इधर देखो मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ इतना सा काम कर दिया मेरे बच्चे कि ये जो साइन फाइव एक्स है इस वाली चीज़ को मैंने फाइव एक्स से मल्टीप्लाई किया और फाइव एक्स से ही क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अपॉन में क्या चला हुआ था, थ्री एक्स चला हुआ था, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, चलने दो। बच्चे जैसे ही आपने देखो कन्वर्ट सिर्फ जो चेंज हुआ है वो किस में हुआ है, ऊपर वाली चीज़ में चेंज हुआ है। ये वाला जो है जैसे ही एक्स टेंड्स टू जीरो करोगे आप, ये पूरा का पूरा कौन बन गया, वन बन गया। क्या बन गया है बच्चे, ये वन बन गया है। कैसे लिखोगे, limit x tends to zero five x upon three x, x से एक्स क्या हो गया कैंसिल, क्या आ चुका five upon three. K find out करना था हमें, के कितना आ चुका है यहाँ से फाइव अपॉन थ्री, ठीक है, क्या आ चुका फाइव अपॉन थ्री आ चुका। Now question number इसी के अंदर पार्ट नंबर कौन सा है बच्चे, थर्ड है।
कहता है f x equals to one minus cos four x upon eight x square. ध्यान दो, अगर अपने पास एफ ऑफ जीरो है तो वैल्यू कितनी है यहाँ से, टू है। लिमिट अगर एक्स टेंड्स टू जीरो है देन एफ एक्स अपना कौन है मेरे बच्चे यहाँ से, limit x tends to zero है, एफ एक्स है बच्चे one minus cos four x upon कौन है यहाँ से, एट एक्स स्क्वायर। देखो इधर देखो, अपने पास क्या होता था, वन माइनस कोस एक्स है, कैसे लिखा जाता था, टू साइन स्क्वायर एंगल का हाफ। तो सेम here अगर यहाँ की बात करूँ तो टू साइन स्क्वायर एंगल का हाफ, फोर एक्स का हाफ कितना हो गया मेरे बच्चे, टू एक्स हो गया, ठीक है। अपॉन कौन चला हुआ है यहाँ से, एट एक्स स्क्वायर चला हुआ है। आपने क्या किया यहाँ से, आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, two sine square two x upon two into four x या टू एक्स कंप्लीट पे क्या लिख दूँ, होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। क्या हो गया ये, टू टू या four x x x square into two हो गया ना एट वापस से। इस टू से ये टू क्या हो गया बच्चे, कैंसिल हो गया। इस पे भी स्क्वायर है, इस पे भी स्क्वायर है, क्यों ना मैं इसको इस तरीके से लिख दूँ, साइन टू एक्स का whole square upon two x complete पे होल स्क्वायर। लिमिट क्या चली हुई है मेरी, एक्स टेंड्स टू जीरो, ये किसके इक्वल हो गई, वन के इक्वल हो गई। के की वैल्यू कितनी आ चुकी है मेरे बच्चे यहाँ से, वन, ठीक है। के कितना आ चुका फिर अपना यहाँ से, वन आ चुका। के कितना आ जाएगा बच्चे, वन। इसी का पार्ट नंबर फोर है, कहता है one minus cos k x upon x sine x, x not equals to zero. F of अगर यहाँ पे जीरो है तो फंक्शन की वैल्यू कौन है यहाँ से, वन बाई टू है। सबके अंदर हमें के की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इनके अंदर। लिमिट क्या चलेगी बच्चे, x tends to zero f x, limit x tends to zero, f x की वैल्यू कौन है, one minus cos k x upon कौन है यहाँ से, एक्स साइन एक्स, ठीक है। इस वाली चीज़ को हम क्या लिखेंगे यहाँ से, limit x tends to zero two sine square angle का हाफ, एंगल कितना है के एक्स अपॉन टू, यही बनेगा। ओके, अब ना अपने पास देखो बच्चे, अगर और अपॉन में कौन चली हुई है, एक्स साइन एक्स चला हुआ है। इस चीज़ का सोल्यूशन किस टाइप से करेंगे, बहुत इजी है, सिर्फ ध्यान से देखने की ज़रूरत है। आपको ये पता है साइन एक्स अपॉन एक्स अगर लिमिट चल रही है एक्स टेंड्स टू जीरो तो क्या होगा, वन होगा। एंगल को सेम बनाना है हमें किसी भी तरीके से, तो मैंने क्या कर दिया, टू साइन के एक्स बाई टू, ठीक है बच्चे। और के एक्स इसका क्या है, ये पूरे पे स्क्वायर है ना, अरे पूरे इसका मतलब क्या है, पूरे पे स्क्वायर। अगर मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो किससे करेंगे इसको, के एक्स बाई टू के होल स्क्वायर से, क्योंकि साइन के स्क्वायर पे, साइन पे स्क्वायर लगा हुआ है ना, और इसी से ही क्या कर देंगे बच्चे इसको मल्टीप्लाई, और इसी से ही क्या कर देंगे इसको डिवाइड कर देंगे। नीचे क्या चला हुआ है, एक्स साइन एक्स, इसको भी एक्स से मल्टीप्लाई किया और एक्स से ही क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। इतना ठीक है। अगर इतना ठीक है बच्चे तो फिर इससे आगे जो हम लोग करेंगे यहाँ से लिमिट क्या चली हुई है अपनी, एक्स टेंड्स टू जीरो चली हुई है। यहाँ से देखो क्या हो चुका है बच्चे, ये टू है, ये कम्प्लीटली क्या हो गया फिर वन हो गया कम्प्लीटली। देखो इस पे स्क्वायर है बच्चे, अगर मैं इसके स्क्वायर को हटा के और इस तरीके से लगा दूँ, इसके वाले को भी हटा दूँ यहाँ से कंप्लीट पे लगा दूँ, तो ये वाली चीज़ क्या हो गई फिर वन हो गई ना। एंगल कैसे हो चुके हैं यहाँ से, सेम हो चुका, और वन का स्क्वायर क्या बनेगा फिर, वन ही तो बनेगा। क्या बनेगा, वन बनेगा। किस तरीके से लिखेंगे, वन का जो स्क्वायर है वो वन रहेगा। ये कैसे लिखा जाएगा, के स्क्वायर एक्स स्क्वायर और टू टू जा क्या हो गया बच्चे, फोर, अपॉन में क्या चला हुआ है यहाँ से, ये वाली चीज़ भी क्या हो चुकी, वन हो चुकी। फिर क्या बच गया यहाँ से, एक्स स्क्वायर बचा ओनली, इस वाले से ये वाली क्या हो गई है, कैंसिल हो चुकी। और, और देखो ध्यान से, limit x tends to zero, one का square one, k square dot x square upon क्या आ चुका है, टू एक्स स्क्वायर से x square cancel, k square क्या आ चुका है, टू के इक्वल। ये कौन आ गया है, ये फंक्शन का सोल्यूशन आ गया, जो लेफ्ट और राइट है उनका सोल्यूशन आ गया। और फंक्शन जो है अपना किसके इक्वल गिवन था बच्चे, वन बाई टू के इक्वल था। इस टू से ये टू भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, के की वैल्यू क्या आ गई, positive negative one. This one is our answer, ठीक है। And thank you for watching this video.